Hello students, how are you? Hope you all are doing well. आज हम स्टार्ट करते हैं अपना नया चैप्टर पाठ नौ वचन। ओके, व्याकरण बोध का पाठ नौ वचन नंबर। ओके, नंबर से आपको पता चलता है संख्या, है ना। तो वचन हम किसे कहते हैं कि शब्द के जिस रूप से उसको उसके एक अथवा एक से अधिक होने का बोध हो उसे हम वचन कहते हैं ना। शब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का बोध होता है, हमें उसकी जानकारी होती है, उसे हम वचन कहते हैं। देखिए now look at this picture. यहाँ पर देखिए बहुत सारी वस्तुएं दी हुई हैं, दी हुई है ना। देखिए यहाँ पर बहुत सारी वस्तुएं दी हुई हैं और कुछ एक दी हुई हैं और कुछ संख्या में दी हुई हैं, है ना। इसका और एक से ज़्यादा भी है उनकी संख्या, मतलब एक से ज़्यादा हुई तो हम उसे अनेक भी बोलते हैं ना। इस प्रकार संख्या के आधार पर वचन को कितने दो भागों में बांटा गया है। दो प्रकार के होते हैं वचन, एक वचन और बहुवचन। के अब एक वचन हम किसे कहते हैं कि शब्द के जिस रूप से उसके एक, केवल एक होने का बोध होता है। Now look at this pic, मेरे हाथ में देखिए आप, I have one pencil ना, मेरे पास ओनली वन पेंसिल है, है ना। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जिस रूप से हमें उसके एक होने का बोध हो, केवल संख्या में एक, ये एक ही है ना। इससे आपको क्या पता चल रहा है कि इसे हम क्या बोलेंगे, ये एक है ना, तो एक वचन हम बोलेंगे, है ना। एक कलम है या फिर पेंसिल है बोल सकते हैं। ओके, तो जिससे हमें पता चले कि वह एक है, उसकी संख्या का बोध हो, है ना, तो उसे हम एक वचन कहते हैं। जैसे देखिए गाय, घोड़ा, माला, पुस्तक, नदी, चिड़िया आदि। ओके, तो हमें से ये हमें पता चल रहा है गाय बस बोल रहे हैं हम, तो गाय नहीं बोल रहे, गाय बस बोल रहे हैं, तो ये क्या है, एक है। वैसे ही हम बोल रहे हैं ना एक पेंसिल, पेंसिल, पेंसिल है नहीं। नेक्स्ट देखिए बहुवचन, शब्द के जिस रूप से उसके अनेक संख्या में एक से अधिक होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे गाय, घोड़े, मालाएं, पुस्तकें, नदियां, चिड़िया, है ना। तो क्या एक से अधिक होने का बोध हो। ओके, नेक्स्ट देखिए वचन की पहचान। हम वचन को कैसे पहचानेंगे? वचन की पहचान दो प्रकार से की जा सकती है। फर्स्ट है संज्ञा या सर्वनाम से वचन की पहचान। संज्ञा या सर्वनाम से भी हम वचन पहचान सकते हैं। जैसे एक वचन में देखिए घोड़ा घास खा रहा है, तो एक वचन में घोड़ा घास खा रहा है, तो एक घोड़ा है यहाँ पर, इससे हमें पता चल रहा है कि खा रहा है। अब बहुवचन में देखिए घोड़े घास खा रहे हैं, तो एक वचन से बहुवचन में घोड़े का, घोड़ा का क्या हो गया, घोड़े, और, और किसे पता चल रहा है उसकी क्रिया से, जैसे खा रहा है तो यहाँ पर खा रहे हैं, ओके, नेक्स्ट देखिए, वह आया है, तो एक एक आया है इसलिए वह आया है। यदि एक से ज़्यादा व्यक्ति आएँगे तो वे आए हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, क्रिया द्वारा, क्रियापद द्वारा वचन की पहचान, क्रिया से। ओके, क्रिया मीन्स उनके काम करने से कैसा हम पता चल सकता है हमें, आदमी काम कर रहा है, आदमी काम कर रहा है, तो आदमी, इससे तो पता चल रहा है कि एक ही काम कर रहा। अब यहाँ नेक्स्ट देखिए, आदमी काम कर रहे हैं, यहाँ देखिए कर रहे हैं, तो रहे ये क्या हो गया, हमें पता चल रहा है कि एक से अधिक हैं व्यक्ति, यहाँ पर एक से अधिक आदमी काम कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, रविवार को डाकघर बंद रहता है, रविवार को डाकघर बंद रहता है। नेक्स्ट है बहुवचन में, रविवार को डाकघर बंद रहते हैं, मतलब एक डाकघर नहीं, सभी डाकघर जो होते हैं वह रविवार को बंद रहते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, ध्यान रखिए, जब किसी व्यक्ति के प्रति आदर या सम्मान का भाव प्रकट करना हो तो उसके लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। मीन्स जब हम किसी व्यक्ति या किसी जो हमारे सम्माननीय हमसे बड़े व्यक्ति होते हैं या हम किसी का आदर करते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक वचन में नहीं, हम उसके लिए बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए, मेरे चाचा जी विदेश गए हैं, है ना, यहाँ पर चाचा जी तो एक ही हैं, है ना। नेक्स्ट देखिए, अध्यापक जी पढ़ा रहे हैं। तो उपर्युक्त वाक्यों में क्रियापदों को देखकर ऐसा लगता है कि वाक्यों में प्रयुक्त संज्ञा जैसे चाचा जी और अध्यापक जी बहुवचन है, परंतु ये बहुवचन क्रियापद उनके प्रति आदर का भाव प्रदर्शित करने के लिए प्रयोग किए गए हैं। वास्तव में चाचा जी और अध्यापक जी दोनों संज्ञा शब्द एक वचन है, है ना। चाचा व्यक्ति है ना, व्यक्ति है और अध्यापक भी व्यक्ति हैं, प्राणी है, तो ये क्या है, संज्ञा है और एक वचन है, परंतु उनके लिए आदर से हम बोल रहे हैं, सम्मान से बोल रहे हैं, सम्मान का भाव प्रकट कर रहे हैं, तो इसीलिए हम उन्हें एक वचन में ना बोलकर हम बहुवचन में प्रयोग करते हैं। जैसे हम बोलते हैं शास्त्री जी महान व्यक्ति थे, जी हम यूज करते हैं ना, तो ये क्या है, आदरार्थ बहुवचन, आदर के रूप में हम उसे प्रयोग करते हैं। कि आदर हम उन्हें देते हैं, मान सम्मान देते हैं, तो उन्हें एक वचन में हम नहीं बोलते। यदि हम इसे बोलेंगे मेरे चाचा जी विदेश, मेरे चाचा विदेश गया है, ऐसा तो नहीं बोलेंगे हम। या अध्यापक पढ़ा रहा है, ऐसा बोलते हैं कि हम नहीं, उनके प्रति हम मान सम्मान आदर प्रकट करते हैं, इसलिए हम उसे बहुवचन में बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, अपना बड़प्पन दिखाने के लिए भी कुछ लोग मैं के स्थान पर हम शब्द का प्रयोग करते हैं। जैसे नेताजी बोले, यदि हम जीत गए तो यहाँ कॉलेज खुलवा देंगे।
है ना, बड़प्पन दिखाने के लिए कि जैसे हम बोल सकते हैं कि हमने यह काम किया, मैंने यह काम किया नहीं, हमने यह काम किया। नेक्स्ट देखिए, तू एक वचन के स्थान पर तुम बहुवचन का प्रयोग भी किया जाता है। जैसे विनोद ने मित्र से पूछा, तुम कब आए? तू कब आए नहीं, क्या तुम कब आए? उपर्युक्त वाक्य में तुम शब्द जो है वह एक वचन है। ओके, नेक्स्ट देखिए, भाववाचक संज्ञाओं का प्रयोग सदा एक वचन में किया जाता है। जैसे बच्चों बुराई से दूर रहो, एक वचन भाववाचक संज्ञा। तो भाव इसमें क्या है? बुराई, है ना, बुराई क्या है? यह भाव है। यदि भाववाचक संज्ञा बहुवचन के रूप में प्रयुक्त की जाती है तो फिर यह जातिवाचक संज्ञा बन जाती। जैसे हमें बुराइयों से बचना चाहिए। बहुवचन क्या है? जातिवाचक संज्ञा। बहु जातिवाचक संज्ञा जो है वह बहुवचन में प्रयोग की जाती। बुराइयों, है ना, यहाँ पर देखिए बच्चों बुराई से दूर रहो। नेक्स्ट यदि हम जातिवाचक के रूप में प्रयोग करेंगे तो बुराइयों से दूर रहो, हमें बुराइयों से बचना चाहिए। ओके ओके स्टूडेंट्स, हम आगे अपना चैप्टर अपने नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। तब तक के लिए आपका होमवर्क है, आप वचन की परिभाषा और उसके प्रकार को अच्छे से लर्न करेंगे। Okay students, bye bye, have a good day.